यहां पर जो टुरिस्ट आते हैं वो बीचेस के साइट पर गुड़ सवारी करते हैं यहीं से बुकिंग कराते हैं वो लोग और जाते हैं गुड़ सवारी के लिए देख सकते हैं यह लोग दोड़ाता भी है पाले जो लेकाया थो नहीं दोड़ाया था अभी देख सकते हैं यह दोड़ाता भी है हेलो गाइज गुड मॉर्निंग स्वागत है आपका हमारे एक और नहीं ब्लोग में और अभी हम आए हैं पेल अंब्रे जो बेलोन बोलते हैं यह मोरिशस का एक बहुत ही अच्छा बीचेस हैं इसके आसपास बहुत ही होटल्स हैं तो यहां का मैं दिखाने का कोशिश करूँ आपको यहां का व्यूव देख सकते हैं अभी बने रहे हैं हम आपको दिखाते हैं यहां का व्यूव यह चारो तरब का व्यूव यह जो रोड ऐसे में ग्रहियां से जाता है और इधर बीचकॉप तक होते हुए बीचकॉप से आगे तक जाएगा मतलब यह मोरिशस के जो साइड में समुंदर किनारे का जो रोड है वही है जो हम दिखा रहे हैं तो आप लोग लाट तक वीडियो में बने रहे हैं और इंज्वाय करिए और बताइए वीडियो कैसा लगा अब कर दो कर दो कि यहां पर गुर्सवारी के लिए यह जो तो पैराडाइज बना रखा है बैलोन में वो भी आपको दिखाएंगे और यहां पर समुंदर किनारे का जो नजारा है वो भी दिखाएंगे तो जो लोग नए है प्लीज सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि और भी जो भी नए वीडियो है हमारा आप तक पहुंचत अब आप यहां पर आप यहां पर आता है तो यहां पर होटल का बुकिंग बॉख लेवल लगता है और आप यहां का बीचेश का मजा ले सकते हैं इंज्वाइब कर सकते हैं और पास में यहार्स राइडिंग है यह देखिए सामने जो मोरिशस का फ्लैग लगा हुआ है साथ में होर्स पारडाइज का यह जो एरिया है यहां पर देख सकते हैं यह है पूरा एरिया यहां पर जो टुरिस्ट आते हैं वो बीचेश के साइड पर गुड़ सवारी करते हैं यहीं से बुकिंग कराते हैं वो लोग और जाते हैं गुड़ सवारी के लिए वो देख सकते हैं दो दो गोड़े हैं और भाई लोग इसको ट्रेनिंग कर रहे हैं क्योंकि सुबह सुबह टालाना पड़ता है इसको आप लोग वीडियो में लाज तक बने रहे हैं और देखिए और आगे भी हम आपको दिखाते हैं बीचेश का जो यहां का बीचेश है जो हर्स राइडिंग के लिए लोगों को लेके जाते हैं यह लोग वो साइट का भी नजारा दिखाएंगे अभी हम आगे हैं समंदर किनारे यह बहुत से लोग मच्छी पकड़ने के लिए आते हैं क्योंकि सुबह सुबह के टाइम में मौसम सही रहता है ज्यादा धूप नहीं रहता है तो मच्छी पकड़ने के लिए सही होता है यहां करना जारा बहुत है अच्छी पकड़ने के लिए है और कभी भी आद आप यह दि मोरिशस आते हैं तो एक बार इदर जरूर गूम यह होटल्स भी है और बीचे बिल्कुल सांथ मिलेंगे कोई वह नहीं है पानी भी ज्यादा नहीं है क्योंकि यहां पर दूर दूर तक आप देखेंगे कि लोग टालते हुए मिल जाएंगे सुबह सुबह क्योंकि आज हम जो हम आये थे सुबह के टाइम ही आये थे कि अटेंगे सुबह क्या है कि अटेंगे वह नहीं हुए है झाल झाल आप लोग बने रहें आगे भी हम दिखाते हैं यादी कुछ मिलता है ऐसा दिखाने के लिए तो ब्लॉग में बने रहें आप झाल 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 अच्छा ना जा रहा है यहां का जो बेलोन का यह बीच है देखने के लिए बहुत ही अच्छा है और अभी हम आगे तक चलते हैं आपको दिखाते हैं कि वहां का भी ब्यूद अच्छा है कि देखें पानी के इतना अंदर जा जाके लोग मच्छी पकड़ते हैं और बहुत से लोग हैं जो इदर गुमने के लिए आते हैं कि अच्छा हैं यह लोग टुरिश्ट लोग आते हैं वो लोग को गोड़े पर बेठा के घुमाता है समुंदर किनारे किनारे यह एरिया इधर तक लेके जाएगा अंदर तक दो चोटे के एक बच्चे है उसकी मम्मी है दोनों लोग घुड़े बैटे हैं कि यह लोग गोड़े को दोड़ा नहीं रहा है सिफ टाला रहा है अराम से मालूम नहीं साथ आगे टालाए दोड़ाएगा लेकिन अभी तो फिलाल में सिफ टाला रहा है इसको कि आप भी गोड़े बैटना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं कि बेलो ना सकते हैं यहां पर हस्पारडाइज यह कंपनी है वहां पर कि ंपले अचल झाप साथी काम किअ auch यहां पर से लिएओबर के वालूम टोबनेटें कि प्रॉल यह लोग दोड़ाता भी है, पहले जो लेकाया तो नहीं दोड़ाया था, अभी देख सकते हैं, यह दोड़ाता भी है हुआ है नहीं दोड़ाता भी है